सो आज हम करने जा रहे हैं English की worksheet नंबर 71 और class 9th। आज का आपका टॉपिक है इंटीग्रेटेड राइटिंग प्रैक्टिस। सो आपकी राइटिंग प्रैक्टिस के लिए आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं। आपको सबसे पहले अपना name, class teacher name mention करना है डेट के साथ, उसके बाद अपनी worksheet स्टार्ट करनी है। चलिए देख लेते हैं worksheet में राइटिंग प्रैक्टिस के दोनों पार्ट्स में क्या कहा गया है। लाइक फर्स्ट पार्ट है राइटिंग प्रैक्टिस। पार्ट फर्स्ट में आपको डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ राइटिंग करनी है 100 टू 120 वर्ड्स में। डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव मतलब जिसमें आप डिस्क्राइब कर रहे हो, किसी चीज़ के बारे में बता रहे हो। पैराग्राफ राइटिंग, आपको पैराग्राफ लिखना है और किस बेस पे लिखना है, चलिए रीड करते हैं। Look at the given below visual, remember Margie from the fun they had. Let's write a descriptive paragraph about Margie. She was an 11-year-old girl, used to attend school at home. She had virtual classes. Once she found a book about the old classroom culture and that made her very cu-, curious, etc. So यहाँ आपको क्या बोला गया है, इस क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि आपको दिया गया विजुअल देखना है, जो पिक्चर दी गई है, आपको मार्गी को रिमेंबर करना है, याद करना है जो आपने चैप्टर पढ़ा था the fun they had. Okay, Margie उसमें का एक कैरेक्टर है, ठीक है। यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ लिखना है मार्गी के बारे में, मतलब आपको बताना है कि मार्गी कैसी थी, क्या थी, उसके बारे में बताना है। देन आपको बोला गया कि she was an 11 years old girl, वो क्या है, एक 11 साल की लड़की है। एंड उसके बाद बोला गया है कि use to attend school at home, और उसे घर से स्कूल अटेंड करने की आदत है, मतलब उसकी सभी क्लासेस घर से ही होती हैं, स्कूल नहीं जाना होता है। Then she had virtual classes, once she found a book, और एक बार क्या होता है उसे एक बुक मिलती है, क्योंकि उसकी क्लासेस कैसी होती हैं, वर्चुअल क्लासेस होती हैं, जैसे कि आजकल आपकी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, लाइक that. उसे एक बुक मिलती है about the old classroom culture and that made her very curious etcetera. So जब उसे वो बुक मिलती है और वो जानती है कि स्कूल कैसे होते थे, एक साथ सभी बच्चे बैठते थे, क्वेश्चंस करते थे, पढ़ाई करते थे, बट अब क्या सिस्टम हो गया है, हर बच्चे के पास कंप्यूटर है, उनकी वर्चुअल क्लासेस होती हैं, कंप्यूटर ही उनका टीचर है, तो उसमें और उसमें कितना अंतर है उसको कंपैरिजन यहाँ पे वो करती है। तो आपको बताना है कि मार्गी कौन है, मार्गी कैसा सोच रही थी, मार्गी ने क्या-क्या महसूस किया, तो आपको यहाँ मार्गी के बारे में डिस्क्रिप्शन देना है। एक तरीके से आप कैरेक्टर स्केच लिखेंगे मार्गी का और उस स्टोरी से आपने क्या समझा, ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। ओके, देन सेकेंड है राइटिंग प्रैक्टिस टू में आपको हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड में आपको लिखना है स्टोरी राइटिंग, स्टोरी लिखनी है आपको एक छोटी सी। ओके, सो अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं आप, कोई भी स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं। चाहे तो आप इस पिक्चर को देखना है, इसमें एक डॉग है और एक कैट है, तो इस पर बेस्ड आपको क्या करना है, एक सिंपल सी स्टोरी क्रिएट करनी है, या फिर क्रिएट जो है पहले से स्टोरीज उसमें से भी आप लिख सकते हैं। Like write a story with animals as characters based on the given below visual. There is a bond of love between animals. You can express it by weaving a story around them. So जैसे मैंने कहा, वीविंग का मतलब होता है कि आप खुद से क्रिएट करें स्टोरी और आपको दिखाना है bond of love between animals. दो जानवरों के बीच में कितनी मोहब्बत, कितना प्यार हो सकता है कि वो एक साथ रह सकते हैं। लाइक बहुत सारे लोग बोलते हैं कि डॉग और कैट एक साथ नहीं रहते, दुश्मन होते हैं, ये होते हैं, वो है ना, बट ऐसे ये धारणा बिल्कुल गलत है। अगर आप एनिमल्स को एक साथ रखेंगे तो उनके बीच में बहुत अच्छा बॉन्ड होता है, फ्रेंड्स की तरह रहते हैं, वो भी एक साथ खेलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, ठीक है। सो उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पे आपको एक ऐसी स्टोरी क्रिएट करके बतानी है। देन आपको दिया गया है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर्स, ये भी message. Wash your hands with soap and water regularly. अपने हाथों को सोप से और वाटर से रेगुलरली आपको वॉश करना है, दिन में तीन से चार बार एटलीस्ट। सो यहाँ पे क्वेश्चन हम ऑलरेडी रीड कर चुके हैं, चलिए इनका आंसर भी देख लेते हैं। लाइक like आपको जो फर्स्ट पिक्चर दी गई है इस पर बेस्ड आपको लिखना है। जैसे मैंने लिखा है the fun they had, descriptive paragraph writing about Margie, heading ज़रूर देंगे आप। Then Margie is the eleven year old. So यहाँ पे आपको जो चीज़ें बताई गई हैं आपको उसके अकॉर्डिंग आप खुद से भी क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने बहुत बड़ा पैराग्राफ लिखा है, अब मैं पूरा एक्सप्लेन नहीं करूँगी क्योंकि ऑलरेडी आप ये चैप्टर में पढ़ चुके हैं, मैंने आपके चैप्टर से ही इसे लिया है। ये बहुत लंबा पैराग्राफ नहीं है, बट या हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स के अराउंड है। इसमें आप कुछ अपनी तरफ से भी ऐड ऑन कर सकते हैं और चाहें तो वन या टू सेंटेंसेस स्किप भी कर सकते हैं, बट वो बहुत शॉर्ट हो जाएगा। So according to your class I think it is good कि ये इतना काफ़ी है आपके लिए और ठीक भी है कि आप इतना लिख सकते हैं। ओके, सो इसमें बताया कि मार्गी कितनी क्यूरियस स्टूडेंट होती है, उसे कितना अच्छा लगता है चीज़ों के बारे में जानना, और उसके अलावा चिल्ड्रन हर एज, उसकी एज के जो चिल्ड्रंस थे उसके आसपास वो, और पहले के जो उसने बुक पढ़ी थी उसके अकॉर्डिंग, सो स्कूल कैसे अटेंड करते थे, नेबरहुड ऑफ चिल्ड्रन, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैं सिंपल सिंपल आपको जो है एब्रीवेशंस बता दे रही हूँ।
Like but in instead she is forced to sit alone in the school room in her house. अब यहाँ पे क्या होता है, उसे अकेले बैठ के अपने घर में वो क्लासेस लेनी पड़ती हैं। लाइक स्कूल में क्या होता है, सारे फ्रेंड्स एक साथ बैठ के क्लास लेते हैं, थोड़ी बातें भी करते हैं, लेकिन जब वो घर पे क्लास लेती है वो अकेले होती है, वो चाहे या ना चाहे बट कंप्यूटर स्क्रीन पे उसे अकेले बैठ के पढ़ना होता है। और यहाँ पे क्या है, मार्गी एक हाईली इमेजिनेटिव चाइल्ड है। ओके, सो यहाँ पे वो सारी चीज़ें सोचे कि कैसे कैसे सीन्स होते होंगे जब ये स्कूल चलता होगा। ओके, वहाँ पे मैनी सेंचुरीज एगो ये सारा कैसी कैसी कंडीशंस थी, यहाँ पे वो सोच रही है, इमेजिन करिए कि एनिश जो उसकी एंशिएंट बुक है जो उसे मिली है उससे वो सारी चीज़ें सोच रही है, इमेजिन कर रही है। ओके, देन आपका जो सेक्स, सेकेंड पार्ट है जिसमें आपको स्टोरी राइटिंग करनी है, उसमें ये हम क्वेश्चन रीड कर चुके हैं, चलिए Solution भी देख लेते हैं इसका answer. Cat and dog were friends, ठीक है, हे डिडल डिडल। सो एक छोटी सी स्टोरी मैंने लिखी है, आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग स्टोरीज लिख सकते हैं। मैंने एक छोटी सी स्टोरी लिखी कि once upon a time in a fairy tale land a cat and a dog were friends. One night the cat invited the dog for a party at his house. The cat played the fiddle. The dog happily clapped his hands. Suddenly they saw a cow flying in the sky. It jumped over the moon. The dog laughed. Just then they saw a dish and a spoon from the party running away together, and they laughed even louder. After they, uh, after that they became the best friends. So यहाँ पे एक स्टोरी है जहाँ पे, अ, आपको शॉर्ट स्टोरी दी गई है, आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं। मैंने इसमें ज़्यादा इसलिए नहीं समझा, बहुत सिंपल सी स्टोरी है, बहुत छोटी सी स्टोरी है। आप इसे दो बार रीड करेंगे तो आपको खुद ही समझ आ जाएगी। खैर सिंगल टाइम रीड करके ही समझ आ जाएगी। मॉरल ये है कि enemies could also become good friends. जो दुश्मन होते हैं वो भी अच्छे फ्रेंड्स हो सकते हैं। लाइक कैट और डॉग को सब बोलते हैं दुश्मन है, बट अगर उनको अगर आप देखें तो उनके जितना अच्छे फ्रेंड्स भी आपको नहीं मिलेंगे। ओके, देन यहाँ पे आपकी worksheet कंप्लीट होती है। आप कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। So thank you students.